नमस्कार, आज हम इस सरल रेखा वाले जो हमारा अध्याय है इसका दूसरा भाग करेंगे। इस भाग के अंत में आप क्या-क्या जान जाएंगे, आइए देखते हैं। इस भाग के अंत में आप जान जाएंगे कि पहले भाग का पहले हम दोहरान करेंगे जो हमने पहले भाग में पढ़ा था, जिससे कि अगले भाग से हमारा कनेक्ट हो सके। उसके बाद आज हम विशेष तौर पर पढ़ने वाले हैं रेखा का नॉर्मल फॉर्म, लंब रूप क्या होता है उसको पूरी तरह से जानेंगे। और फिर जो दिए गए प्रतिबंध हैं उनके आधार पर किसी भी सरल रेखा का समीकरण कैसे पता करते हैं इसको जानेंगे। तो आइए पहले हम दोहरान देखते हैं कि हमने पहले भाग में क्या-क्या सीखा। पहले भाग में हमने सबसे पहले जो देखा था वो था हमारी रेखा की ढाल, स्लोप ऑफ लाइन। किसी भी रेखा की जो स्लोप होती है, ढाल होती है, उसको दो तरीके से पता करते हैं। यदि हमें किसी रेखा की एक्स अक्ष के साथ धनात्मक दिशा में कोई कोण मालूम हो तो उसके टेंजेंट की वैल्यू हमें ढाल कहलाती है। इसके अलावा मान लो मुझे कोण नहीं पता तो हमें दो बिंदु दे रखे होंगे उस रेखा के। जब हमें दो बिंदु पता हो तब हम उसका ढाल पता करने के लिए आपने देखा था कि y2 two minus Y one बटा x2 two minus x one करके हम किसी भी रेखा का ढाल पता कर सकते हैं। इसके बाद हमने पढ़ा था कि कोई भी दो रेखाएं यदि समांतर हैं, इसका मतलब दोनों का ढाल समान है, अर्थात m1 बराबर m2। फिर ऐसा भी हो सकता है एक रेखा दूसरे पर लंबवत हो। अगर लंबवत है तो हमने देखा था कि दोनों ढालों का गुणनफल अर्थात m1 गुणा m2 बराबर होता है माइनस एक के। इसके बाद हमने पढ़ा था दो रेखाएं हैं उनके बीच का कोण, कोई भी दो रेखाएं उनके बीच का जब कोण निकालना होता है, और वो भी तब जब हमें उन दोनों रेखाओं का ढाल पता है, अर्थात m1 और m2 हमें मालूम है, तब हम जो tan थीटा यानी दोनों भुजाओं, दोनों रेखाओं के बीच का कोण पता कर रहे हैं, तो m2 माइनस एम वन बटा one plus M one M two.
ये हम जब दो रेखाएं उनके बीच का कोण पता कर सकते हैं। इसके बाद हमने जो सरल रेखा है उसके विविध रूप देखे थे। पहला रूप जो सबसे ज्यादा जरूरी है आप सबको जानना, वो है बिंदु ढाल रूप, पॉइंट स्लोप फॉर्म। अर्थात हमें एक पॉइंट पता हो, दूसरा हमें उसका स्लोप मालूम हो, तो जो हम रेखा का समीकरण है वो हम बता सकते हैं कि y माइनस वाई वन बराबर m x minus x one करके। और यदि हमें स्लोप नहीं पता, ढाल नहीं पता और केवल दो बिंदु पता है और हमें रेखा का समीकरण पता करना है, उस स्थिति में केवल जो स्लोप है उसकी जगह y2 माइनस वाई वन बटा x2 माइनस एक्स वन रख देंगे, हमें रेखा का समीकरण पता हो जाएगा। इसके बाद आता है आपका ढाल अंतःखंड रूप, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म। इंटरसेप्ट दो होते हैं, एक होता है एक्स इंटरसेप्ट, एक होता है वाई इंटरसेप्ट। एक्स इंटरसेप्ट है तब हो गया y बराबर m गुणा x माइनस ए। सबसे ज्यादा जो आपको उपयोगी होगा वो होगा y इंटरसेप्ट वाला। इसलिए अगर y इंटरसेप्ट है तो y बराबर mx प्लस सी आपको आगे बहुत काम आने वाला है। और आखिरी में आपने पढ़ा था अंतःखंड रूप, इंटरसेप्ट फॉर्म। दो इंटरसेप्ट दे रखे हैं तो x बटा a प्लस y बटा b बराबर एक। आज हम थोड़ा सा इससे आगे सीखेंगे और वो है नॉर्मल रूप। आइए चलते हैं। रेखा के समीकरण का लंब रूप अर्थात नॉर्मल रूप। अब नॉर्मल शब्द से जो थोड़ा सा हमारे ध्यान में आता है, नॉर्मल यानी परपेंडिकुलर, लेकिन कहां परपेंडिकुलर ये आपको विशेष तौर पर देखना है। कोई भी रेखा किसी भी अक्ष पर इंटरसेक्ट तो कर रही है, लेकिन उसके जो मूल बिंदु है वहां से लंब होना, अर्थात ये कोई मेरी रेखा है, मूल बिंदु O है, O से उस रेखा पर लंब आना, अर्थात ये अगर इस तरह का कोई हमें दे रखा है वो कहलाता है नॉर्मल फॉर्म। एक बार फिर से ध्यान रखना, नॉर्मल फॉर्म से ज्यादातर क्या होता है, जैसे दो रेखाएं हैं लेकिन वो 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट कर रही है, वो भी नॉर्मल फॉर्म हो गया। लेकिन किसी भी सरल रेखा का नॉर्मल फॉर्म अर्थात मूल बिंदु से रेखा के ऊपर लंब डलना, और जब ये लंब है तो सारे मान इस लंब के दे रखे होंगे, अर्थात हमें P दे रखा है इस लंब का मान, इस लंब और एक्स अक्ष के धनात्मक दिशा में हमें कोण दे रखा है। अब चूंकि हमने थीटा अल्फा उधर माने हुए हैं, इसलिए इसके लिए अलग अलग से सिंबल दे दिया और इसको कहते हैं ओमेगा। हाँ, छोटा डब्ल्यू ओमेगा। तो हमें P है मूल बिंदु से दूरी, लंबवत दूरी, और लंब और एक्स अक्ष के बीच का कोण ओमेगा। अगर ये दो चीज दे रखी हो तो इस समीकरण, रेखा का समीकरण कैसे पता करें? बहुत आसान है। आप जानते हो कि यहां से अगर मैं लंब डाल दूं तो ये एक समकोण त्रिभुज बन जाता है, जैसा आप यहां देख रहे हैं। अगर ये समकोण त्रिभुज बन गया तो आप ध्यान से देखो कि इसमें ये है एक्स अक्ष पर अपने मान और ये है वाई अक्ष का मान। अगर मैं इसको मान लेता हूं एक्स और ये ले लेता हूं वाई, आप जानते हो आधार बटा कर्ण कॉस थीटा होता है, तो इसका मतलब x का मान हो जाएगा p cos omega और y का मान हो जाएगा p sin omega. जब p cos omega p sin omega मेरे कोऑर्डिनेट हो गए p बिंदु के, मेरे पास एक बिंदु ये हो गया, दूसरा मेरा जीरो जीरो हो गया। मैं टू पॉइंट फॉर्म से आसानी से अपना जो ये रेखा है इसका समीकरण पता करने की कोशिश करूंगा। एक और तरीका भी है, मैं इन दोनों बिंदुओं से पहले इस वाली रेखा का स्लोप यानी ढाल पता कर लूं। इस रेखा का जो स्लोप होगा इस वाली रेखा के स्लोप के माइनस एक बटा एम होगा। इस तरह से मैं इस रेखा का समीकरण पता कर सकता हूं, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग आएगा। X cos omega plus y sine omega equal to P, अर्थात मुझे ये कोण दे रखा है तो कॉस ओमेगा साइन ओमेगा मैं मालूम कर लूंगा, x cos omega plus y sine omega बराबर p का मान रख करके मैं आसानी से समीकरण का लंब रूप पता कर सकता हूं। आइए एक उदाहरण देखते हैं। उस रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जिसकी मूल बिंदु से लंबवत दूरी। इसको देखते ही आपको समझ जाना चाहिए कि ये नॉर्मल फॉर्म है, जब मूल बिंदु से दूरी दे रखी हो लंबवत, और धन एक्स अक्ष और लंब के बीच का कोण दे रखा है 30 डिग्री। अर्थात आप जब हल करेंगे तब आप लिखेंगे हल में सबसे पहले दिया है। अब दिया है में आपको क्या-क्या दे रखा है आप देखें, आपको पहला मान दे रखा है मूल बिंदु से लंबवत दूरी, अर्थात P बराबर दे रखा है 5 इकाई। इसके बाद आपको ओमेगा की वैल्यू भी मालूम है, ओमेगा दे रखा है 30 डिग्री।
अब P और ओमेगा पता है तो समीकरण आप लिखेंगे, रेखा का समीकरण आपको पता है कि रेखा का समीकरण होता है x cos ओमेगा अर्थात 30 डिग्री जमा y साइन 30 डिग्री बराबर p, p यानी 5। सिंपल, आपको प्रश्न यहीं छोड़ना है, का नॉर्मल फॉर्म हो गया। और अगर आप साइन और कॉस का मान रख देंगे तो आप जानते हो कि कॉस 30 का मान साइन 60 के बराबर होता है, अर्थात वर्गमूल तीन बटा दो, और साइन 30 का मान एक बटा दो। आप रख करके समीकरण, सिंपल समीकरण भी पता कर सकते हैं। आइए कुछ विशेष प्रश्न इसमें देखते हैं कि हमें जो प्रतिबंध दे रखे हैं उन प्रतिबंधों के आधार पर हम कुछ विशेष रेखा के समीकरण कैसे पता करते हैं। चलते हैं। जैसे त्रिभुज PQR के शीर्ष दे रखे हैं। अब ध्यान क्या रखना है कि मुझे त्रिभुज PQR दे रखा है। यहां ज्यादातर जो गलती होने के चांस होते हैं वो ये होते हैं कि आप लोग त्रिभुज नहीं बनाते। त्रिभुज जरूर बनाना, PQR लिखना, जो दे रखा है वो पहले यहां रखना, कभी भी प्रश्न गलत नहीं होगा। जैसे P का मान है दो एक, Q का मान है माइनस दो तीन और R का मान है चार पांच। ये आपने देखकर लिख लिया। अब आपने क्या देखा, शीर्ष R से, अब ध्यान करना जहां पर गलती होती है, शीर्ष R से जाने वाली माध्यिका का समीकरण निकालो। शीर्ष R कहां है, यहां है क्या? नहीं है, लेकिन ज्यादातर बच्चे यहीं से माध्यिका बनाते हैं। R है यहां, तो यहां से जब माध्यिका आप बनाओगे तो ये माध्यिका, माध्यिका का मतलब है इन दोनों के मध्य बिंदु से जाने वाला, ये माध्यिका हो गई। अब अगर मैंने इसको S रखा, यहां R से जा रहा है, R के मुझे निर्देशांक पता है चार पांच, लेकिन S का तो नहीं पता। पता है कैसे? मध्य बिंदु के निर्देशांक आपने पढ़ा है, मध्य बिंदु के निर्देशांक के लिए दोनों के x अक्ष को जोड़ दो, दो का भाग लगा दो, दोनों के y अक्ष को जोड़ दो, दो का भाग लगा दो। आसान है ना? तो S के निर्देशांक दो माइनस दो बटा दो यानी जीरो, एक जमा तीन चार, चार का आधा दो। इसका मतलब S के निर्देशांक पता लग गए, R के निर्देशांक पता है। जब दो निर्देशांक पता है आप आसानी से समीकरण पता कर सकते हैं। दूसरा उदाहरण देखते हैं।
माइनस तीन पांच से होकर जाने वाली और बिंदु दो पांच तथा माइनस तीन छह से जाने वाली रेखा पर लंब रेखा का समीकरण ज्ञात करो। यहां प्रश्न को जब पढ़ते हैं ना तो थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है, लेकिन आप लोग थोड़ा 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 करके प्रश्न पढ़ेंगे, कभी भी गलतफहमी नहीं होगी। थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं कि माइनस तीन पांच से होकर के जाने वाली, ठीक है जी, तो माइनस तीन पांच से होकर के तो वो रेखा गुजर रही है। दूसरी बात, बिंदु दो पांच और माइनस तीन छह, दो पांच और माइनस तीन छह से जाने वाली रेखा पर लंब रेखा है, यानी इन दो बिंदुओं पर जो रेखा जा रही है उस पर वो लंब है। अब यहां आपको ध्यान आ जाना चाहिए, अगर हमारी जिस रेखा का समीकरण पता करना है वो इन दो बिंदुओं वाली रेखा पर लंब है, इसका मतलब क्या है, जो इसका स्लोप होगा उसको माइनस वन अपॉन एम कर देंगे और माइनस वन अपॉन करते ही वो स्लोप आ जाएगा। ये बिंदु दे रखा है, आराम से समीकरण पता कर सकते हैं पॉइंट स्लोप फॉर्म से। तो इनका स्लोप कैसे पता करें, आपको पता है कि इस लाइन का slope y two minus y one, यानी आप एम वन निकाल सकते हो छह माइनस पांच एक, x two minus x one minus three minus two minus पांच हो गया। ये तो रहा उस दो बिंदुओं वाली रेखा का समीकरण, लेकिन मुझे जिसका समीकरण निकालना है उसका स्लोप निकालना है, मान लो वो m है तो वो होगा माइनस एक बटा एम वन, अर्थात साइन भी बदलेगा और रेसिप्रोकल उल्टा हो जाएगा, व्युत्क्रम हो जाएगा, और ये हो गया पांच। तो जिस रेखा का मुझे समीकरण निकालना है उसका बिंदु ये हो गया, ढाल ये हो गया, बिंदु ढाल रूप से आसानी से मैं समीकरण पता कर सकता हूं। ध्यान आ गया होगा। आगे देखते हैं, समीकरण निकालना है दोनों अक्षों से, अर्थात जिसके अंतःखंड समान हो। मान लो ये कोई मेरी रेखा है और ये रेखा दोनों अक्षों से समान अंतःखंड बना रही है। समान अंतःखंड का मतलब हुआ ये भी ए है और ये भी ए है। जैसे हम पहले बी लेते थे, अब दोनों बराबर हैं। तथा अगर मान लो ऐसा हो कि एक बिंदु है माइनस एक दो, तो ऐसी रेखा का समीकरण जो दोनों अक्षों से समान अंतःखंड बनाए और माइनस एक दो से पास हो, कैसे निकालेंगे? आप जानते हो कि अंतःखंड का जो समीकरण होता है वो होता है x बटा ए प्लस वाई बटा बी बराबर एक।
चूंकि दोनों बराबर हैं इसलिए हमें b की जगह भी a लिखना होगा और उसके साथ ही x और y का मान माइनस एक और दो डालना होगा। उसके बाद आसानी से आप समीकरण पता कर सकते हैं। कैसे, आइए देखते हैं कि x की जगह मैंने लिखा माइनस एक बटा a जमा y की जगह लिखा दो और यहां पर भी आ गया मेरा a, फिर बराबर में एक। आप जानते हो कि इसमें अगर मैं a लघुत्तम ले लूं तो ये हो गया माइनस एक जमा दो बराबर एक, और इस तरह से a का मान मेरा हो गया एक। तो जब a का मान एक हुआ तो समीकरण कितना होगा, आप देखें मेरा समीकरण हो जाएगा x प्लस वाई बराबर एक। क्यों होगा, इसे फिर से देख लो, क्योंकि दोनों में a का मान एक आ गया तो x बटा एक प्लस वाई बटा एक बराबर एक। इस तरह से हम निकाल सकते हैं। एक और प्रश्न करते हैं जिसमें अंतःखंड कुछ और दे रखे हैं। मान लो मुझे दे रखा है कि जी कोई रेखा ऐसी है जिस जिसके लिए दे रखा है कि इस ये पास होती है तीन और चार बिंदुओं से, तथा इसके जो अंतःखंड हैं इनका योग दे रखा हो चौदह। अंतःखंड का योग चौदह दे रखा है, तीन और चार से पास हो रही है। आपको केवल इतना ध्यान करना है कि इससे b का मान निकाल लेना है और b हो गया चौदह माइनस ए। अब आपको जो समीकरण है x बटा a जमा y बटा b बराबर एक, इसमें इन सब के मान रखने हैं। कैसे? X का मान तीन बटा एक a ही मान लेते हैं, प्लस y का मान चार और b का मान हो गया आपका चौदह माइनस ए बराबर एक। अब दोनों में लघुत्तम लेना है और लघुत्तम लेने के बाद हल होगा। अगर मैं लघुत्तम लेता हूं तो मेरा लघुत्तम दोनों का आ जाएगा a गुणा चौदह माइनस ए, तीन से गुणा हुआ, ठीक है ना, चौदह ती बयालीस माइनस तीन ए प्लस चार ए बराबर एक।
और इसके बाद जब आप इनको गुणा करके तिरछा गुणा करोगे तब ये आ जाएगा बयालीस माइन प्लस ए बराबर, यहां अगर आप गुणा करें तो चौदह ए माइनस ए स्क्वायर, एक से गुणा हुआ चौदह ए माइनस ए स्क्वायर, और फाइनली आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन, द्विघात समीकरण बन जाएगा। ए स्क्वायर को इधर लाए, ए स्क्वायर, चौदह ए भी बाईं तरफ आया, माइनस चौदह ए, और इधर है प्लस ए, तो ये हो जाएगा माइनस तेरह ए, और फिर बचा बयालीस बराबर जीरो। आप जानते हो ऐसी दो संख्याएं जिन्हें गुणा करने पर बयालीस आए और जोड़ने पर माइनस तेरह आए, कौन कौन सी होंगी? माइनस सात और माइनस छह, है ना। इस तरह से इसके गुणनखंड हो जाएंगे ए माइनस सात और ए माइनस छह बराबर जीरो। जैसे ये हुआ आपके पास ए के दो मान आ गए, छह भी हो सकता है और सात। जब ए के दो मान आ गए, आप जब बी में रखोगे तो बी के भी दो मान आपको पता चल जाएंगे। अगर ए का मान छह है तो बी का मान कितना हो जाएगा? आठ। और अगर ए का मान सात है तो बी का मान हो गया सात। तो आपके पास दो समीकरण ऐसे हो गए। ये ध्यान करना, x बटा अगर a का मान छह है तो y बटा आठ बराबर एक, या x बटा सात जमा y बटा सात बराबर एक। इस तरह के समीकरण में आप चाहें तो यहां भी छोड़ सकते हैं, लेकिन इस वाले में आपको सात लघुत्तम लेकर के x जमा y बराबर सात करना ज्यादा सही रहेगा। तो इस तरह से अंतःखंड के प्रश्न भी आप आसानी से कर सकते हैं। तो आज इस पूरे एपिसोड में आपने एक तो पहले की सारी चीजें पढ़ी, जो जो भी इसकी मुख्य चीजें हैं। दूसरा लंब रूप विशेष तौर पर आपने देखा, जिसमें सबसे ज्यादा कंफ्यूजन सी हमारी होती है। कुछ विशेष प्रश्न, जिन प्रश्नों को डायरेक्ट नहीं होते लेकिन हमें उस पर अभ्यास करना होता है, जो बहुत आसान है। इस तरह से आपको ये सब कुछ बहुत आसान लगा होगा। आप लोग अभ्यास करें, निश्चित तौर पर इस पूरे अभ्यास आपको सबसे ज्यादा आसान लगेगा। आप लोग करें। बहुत बहुत धन्यवाद।